है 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 लोग फ्रेंट्स तो आज फिर से मैं आप लोगों के लिए प्यारिसी वीडियो लेकर आई हूं मुझे उमेद है आप लोगों को वीडियो जरूर से पसंद आईगी और आप वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दोगे तो फ्रेंट्स आज हम जा रहे हैं तपोवन आश्रम यह मैंसाना जिले में मोढेरा गाम में आया है आश्रम के साथ यहां पर सिद्ध हनुमान जी का एक प्यारा समंदिर है और एक तेजस्वी शिवलिंग भी है जो सोने को भी राख बना देती है और तो और एक छोटे से काना जी की मूरत भी है जो थोड़े दिन पहले ही चोर चुरा कर ले गए थे मगर कुछी दिनों में अपने आप ही चोर फिर से उस मूरती को मंदिर में रख कर चले गए तो फ्रेंड्स इस मंदिर में में आपको यहां पे रहने वाले श्री बापू जी जो एक तपस्वी हैं उनसे सभी को मिलवाने वाली हैं और बाकी संतों से भी मिलवाऊंगी इस आश्रम में गौशाला भी है जहां पर 30 से 40 गाए हैं इस आश्रम में संतों के लिए और दूर दराज से आए हुए भक्तों के लिए आराम करने की सुखसु विदाये भी हैं और बापू जी खुद संतों और भक्तों को अन्न पुरुषते हैं अपने हातों से और बड़े प्यार से फिर उन्हे आशिरवाद भी देते हैं इस आश्रम में कोई भी तरीके के पैसे नहीं लिये जाते और हम खुद एक रात के लिए इस आश्रम में रुके थे पर हमें बिल्कुल भी ऐसा महसूस नहीं हुआ कि हम किसी और के घर रुके हैं तो फ्रेंट्स अब मैं आपको आश्रम के रुटीन के बारे में बताना चाहूंगी सबसे पहले सुबह के छे बज़े आती होती है फिर गौशाला से गायों को चराने के लिए ले कर जाते हैं दोनों ही समय भोजन और नाश्ते से पहले हनमान जी और काना जी को भोग लगाते हैं और फिर खुद ग्रण करते हैं प्लबर नाश्ते गायों करते हैं कर दो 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 हुआ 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 है हुआ हुआ है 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 हुआ